हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। ये बहुत ही महत्वपूर्ण आपके लिए वीडियो होने वाला है। आप सभी को नमस्कार, राम राम। इसलिए महत्वपूर्ण होने वाला है कि इसमें पांच तो मैं रोपवे के बारे में बताने वाला हूं, इसके अलावा बारह जिलों में सोलह प्रस्तावित रोपवे मित्रों उसके बारे में बताने वाला हूं। और डेफिनेटली आपके आने वाले, आगे आने वाले एग्जामों में यहां से क्वेश्चन बनेगा, एक सौ एक परसेंट बनने वाला है। इसीलिए रोपवे मोस्ट इंपोर्टेंट हूबहू छपने वाला जो है प्रश्न इस वीडियो से आपको मिलेगा। पूरा वीडियो देखिएगा। पहले अपन जो वर्तमान में छह रोपवे हैं उनकी बात करेंगे, कौन पहला है, कौन बड़ा है, कौन ऊंचा है, कौन स्वचालित है। उसके बाद में जो प्रस्तावित बारह जिलों में सोलह रोपवे हैं उनकी भी अपन चर्चा करेंगे मित्रों। चलिए तो इस वीडियो को आप ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा। देखिए सबसे पहले बात कर लेते हैं अपन, आपके सामने दिख रहा है पहला रोपवे है सुंदा माता रोपवे। कौन सा है? सुंदा माता रोपवे। पहली बात तो रज्जुपत भी बोलते हैं इनको, ठीक है ना। रज्जुपत कहां पर सुंदा माता रोपवे? जालोर में है। इसकी लंबाई आठ सौ मीटर है और ये राजस्थान का, इसकी शुरुआत दो हज़ार छह में हुई। राजस्थान का प्रथम रोपवे और सबसे लंबा रोपवे भी है। राजस्थान का प्रथम रोपवे भी है, सबसे लंबा रोपवे भी है। दो हज़ार छह में ये बना है, आठ सौ मीटर ऊंचाई है, सुंदा माता रोपवे। चलिए फिर बात करते हैं अपन मनसापूर्ण करणी माता रोपवे। मनसापूर्ण करणी माता रोपवे आप सब जानते हो कहां पर है, उदयपुर में है। इसकी शुरुआत कब हुई? दो हज़ार आठ में, और ये सेकंड रोपवे है और इसकी ऊंचाई तीन सौ सत्तासी मीटर है। ये सबसे छोटा रोपवे, ध्यान रखिएगा, पूछा जा सकता है सबसे ऊंचा कौन सा है या सबसे लंबा कौन सा है, तो सुंदा माता, और सबसे छोटा कौन सा है तो मनसापूर्ण करणी माता रोपवे। Is that clear? चलिए बात करते हैं अपन नंबर तीन और चार की। तो तीन नंबर है सावित्री माता रोपवे। सावित्री माता पता है ब्रह्मा जी की पत्नी थी, आप सबको पता होगा। रत्नागिरी पहाड़ी पर है ये, और ये जो है दो हज़ार सोलह में बनाया गया और राजस्थान का तीसरा रोपवे है और सात सौ मीटर इसकी ऊंचाई है। अपन ये कह सकते हैं सेकंड लंबा रोपवे है ना, यानी कि दूसरा सबसे लंबा जो रोपवे है वो कौन सा भी, सावित्री माता रोपवे है। नंबर चार पे बात करते हैं सामोद बालाजी यानी वीर हनुमान जी का मंदिर है जो वर्तमान में जयपुर ग्रामीण शहर में पड़ता है, जयपुर ग्रामीण जिले में पड़ता है। इसकी शुरुआत दो हज़ार उन्नीस में हुई और ये चार सौ मीटर लंबा रोपवे है, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं अपन आगे बढ़ते हैं तो नंबर पांच पे मनसा अन्नपूर्णा माता जी, कौन सी? अन्नपूर्णा माता या खोले वाले हनुमान जी, ये कहां पर आपके जयपुर, जयपुर शहर में, जयपुर शहर में आएगा। ये प्रथम स्वचालित रोपवे खूब बार एग्जाम पूछ लिया गया, आगे पूछा जा सकता है। और इसकी जो लंबाई है तीन सौ सॉरी चार सौ छत्तीस मीटर है, चार सौ छत्तीस मीटर। दोस्तों समझ में आ रही है आपको बात, यानी आठ सौ मीटर। फिर अपन ने देखा कि आ, अपने आठ सौ मीटर वाला सबसे ऊंचा जो कौन सा है आपका सुंदा माता, और अपने जो उदयपुर वाला है जो सबसे छोटा या कम ऊंचाई वाला, ठीक बात आ रही। और ये अपन देख रहे हैं अन्नपूर्णा माता जी चार सौ छत्तीस मीटर है।
नीमच माता रोपवे जिसकी शुरुआत जो है, उद्घाटन जो है 22 जनवरी 2024 को गुलाब चंद कटारिया जो असम के राज्यपाल उनके द्वारा किया गया। इंपॉर्टेंट है, एग्जाम पक्का छपेगा। ये नवीनतम रोपवे है और इसकी जो लंबाई है 450 मीटर है। क्या है इसकी लंबाई कितनी है? 450 मीटर है, नवीनतम है। गुलाब चंद कटारिया के द्वारा इसका उद्घाटन किया गया जो वर्तमान में असम के राज्यपाल। और कब किया गया? 22 जनवरी। इसकी डेट भी पूछी जा सकती है, याद रखिएगा। इसका उद्घाटन कब किया गया? 22 जनवरी 2024। ये थे छह रोपवे जो वर्तमान में हैं। अब बात करते हैं उन रोपवे की जो कि प्रस्तावित है। लीजिए, आपको बाकायदा मैप के अंदर में लेकर आया हूं प्रस्तावित रोपवे। देखिए वन बाई वन करके इधर ध्यान दीजिएगा और पूरा बताइएगा और फिर आपको नोट्स बनाइएगा। पहला जो रोपवे है अपन बात करते हैं जोधपुर में। कहां पर? जोधपुर में। तो जोधपुर में सिद्धनाथ मंदिर है कायलाना, सिद्धनाथ मंदिर जोधपुर में कायलाना, वहां पर जो है आपका पहला रोपवे है जोधपुर में। अपन बात कर लेते हैं सिद्धनाथ मंदिर कायलाना जोधपुर, ठीक है। नंबर दो पे अपन बात करते हैं अजमेर। अजमेर में राजा जी के तालाब, अजमेर में राजा जी का तालाब। देखो सिद्धनाथ, सिद्धनाथ तो कौन है? जोधपुर। जोधपुर वाले सिद्धनाथ है, जोधपुर वाले क्या है? सिद्धनाथ है। और अजमेर में क्या है? राजा जी। कौन है अजमेर में? राजा जी। तो अजमेर में राजा जी, जोधपुर में सिद्धनाथ। फिर देखो नंबर तीन पे देखिए आप राजसमंद। राजसमंद में दो रोपवे बन रहे हैं, एक तो फोर्ट टू लखेना, राजसमंद झील के चारों ओर। तो राजसमंद में दो बन रहे, एक तो राजसमंद झील के चारों ओर और एक फोर्ट टू लखेना, फोर्ट टू लखेना। उसके बाद नंबर चार पे अपन बात कर लेते हैं चौथा जो जिला अपना आ, वो है आपका सलूम्बर जिला, जो नवीनतम जिला भी है, नवीन जिला भी है और यहाँ पर प्रस्तावित भी है रोटी रानी महल से हवा महल, जो जैसमंद झील है उसके पास में ये दोनों महल है, तो इनके बीच में भी रोपवे बनाया जाएगा। नंबर पांच पे अपन देखते हैं बांसवाड़ा सवाई माता का मंदिर। आपसे यही क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा, सवाई माता का मंदिर कहाँ है, यही क्वेश्चन बन जाएगा मेरे भाई, तो बांसवाड़ा में है ना। नंबर छह पे देखते हैं चित्तौड़गढ़, तो चित्तौड़गढ़ जो किला है वहां पर रोपवे बनाया जाएगा चित्तौड़गढ़ में। नंबर सात पे अपन देखते हैं तो बूंदी में, बूंदी में दो रोपवे हैं, एक तो इंद्रगढ़ में और एक रामेश्वर महादेव। बूंदी में दो है, इंद्रगढ़ और रामेश्वर महादेव। नंबर आठ पे देखो बारह, बारह जिले में कृष्णाई, कृष्णाराई माता, कृष्णाराई माता, कृष्णाराई माता बारह के अंदर है। नंबर नौ पे देखते हैं सवाई माधोपुर, सवाई माधोपुर में दो रोपवे हैं आपको मिलेंगे, एक त्रिनेत्र गणेश जी मंदिर में और दूसरा चौथ का बरवाड़ा सवाई माधोपुर। तो सवाई माधोपुर में दो रोपवे, त्रिनेत्र गणेश जी और चौथ का बरवाड़ा। फिर देखो अपने दौसा के अंदर, दौसा के अंदर भैरव मंदिर, भैरव मंदिर जो मेहंदीपुर बालाजी उसी के पास पहाड़ी, वहां पर भैरव मंदिर है, वहां पर जो है ये रोपवे बनेगा। नंबर ग्यारह पे देखे अपन तो जयपुर में, जयपुर में दो रोपवे प्रस्तावित है, एक गढ़ गणेश जी का और दूसरा आमेर नाहरगढ़ में। और नंबर बारह पे बारहवां जिला अपन देखते हैं सीकर, जहां जीण माता का जो मंदिर है वहां पर आपको रोपवे देखने को मिलेगा। इस प्रकार से ये एक बार आप आराम से नोट्स बनाइएगा, मैप में बनाइएगा और मित्रों यहां से क्वेश्चन जो है ना पक्का पक्का आपको आने वाले टाइम में मिलेगा। यानी आपको याद रखना है कि शुरुआत कहां से करनी है अपने, जोधपुर से करो कि सिद्धनाथ मंदिर जोधपुर है ना, सिद्धनाथ जोधपुर। फिर राजा जी आपके अजमेर, राजा जी आपके अजमेर। फिर देखा राजसमंद में अपने दो हैं, एक तो राजसमंद में फोर्ट और दूसरा अपने राजसमंद जो झील है उसके चारों तरफ। फिर अपने सलूम्बर देखा तो सलूम्बर में हवा महल और रूठी रानी महल के बीच में। फिर अपन ने बांसवाड़ा देखा तो बांसवाड़ा में क्या देखा मेरे मेरे भाई, सवाई माता मंदिर देख लिया। चित्तौड़गढ़ में चित्तौड़गढ़ दुर्ग है और कृष्णा कृष्णा राई माता, देखो ये भी इंपॉर्टेंट हो सकता है, बारह में कृष्णा राई माता। और बूंदी में इंद्रगढ़ और साथ में रामेश्वर माता, रामेश्वर महादेव मंदिर। सवाई माधोपुर में त्रिनेत्र और चौथ रोड दोनों जानते हैं। और भैरव मंदिर ये पूछा जा सकता है, भैरव मंदिर कहाँ है ना, भैरव मंदिर कहाँ जा, हाल ही में रोपवे प्रस्तावित है, वो कहाँ पर है, दौसा में। जयपुर में गढ़ गणेश जी और आमेरगढ़ और जीर्ण माता मंदिर सीकर। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट कीजिएगा और इसी प्रकार से और अधिक वीडियो के लिए आप हमारे चैनल पे बने रहिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और इसकी PDF प्राप्त करने के लिए आप जो है हमारा टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए। मिलेंगे नेक्स्ट, तब तक आप सभी को नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, जय मेवाड़।